हलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप WhatsApp के थ्रू अपना current location कैसे share कर सकते हैं आप अगर iPhone यूज़ करते हैं तो भी उसे share कर सकते हैं और सामने वाले के person के पास अगर Android device है तो भी कोई problem नहीं है तो इस वीडियो का सुरू से लेकान तक देखते रहे हैं आप देख रहे हैं तो चलिए देखते हैं दोस्तों आप WhatsApp के थ्रू जैसे image और audio message send कर सकते हैं वैसे ही WhatsApp के थ्रू आप location भी send कर सकते हैं तो उसके लिए सब से पहले आपको open करना है WhatsApp और WhatsApp में जो भी person को आप current location send करना चाहते हैं वो conversation में आपको चले जाना है और यहां से आपको tap करना है plus button अगर iPhone है तो और यहां से आपको choose करना है location जैसे ही location choose करेंगे तो आपके device में जो map application होगी उसके थ्रू location जैसे आप उसे tap करेंगे तो उस person को आपका current location चला जाएगा अभी मैं आपने दूसरे device में देख रहा हूँ कि कैसे location receive हुआ तो यहां पर आप देख रहे हैं कि मेरे Android device में location receive हो गया देखने के लिए मुझे उसे simply tap करना है टैप करूंगा तो यहां पर दो option आ गए मुझे वह जो location है वाया map application के तुरू open करना है या तो फिर browser के तुरू अब मैं यहां पर tap कर रहा हूँ maps तो just once tap कर रहा हूँ ताकि एक ही बार यहां पर मुझे पूछे और दूसरी बार मुझे दूसरा option choice करने का मौका मिले तो यहां पर आप देख रहा है कि मेरा जो current location है वह यहां पर blue dots में बता रहा है और दूसरा जो location receive हुआ वह pin के तुरू मुझे बता रहा है तो वैसे ही आप कोई भी location अपने friend के तुरू share कर सकते अब मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप android device में है तो कैसे current location या तो भी nearby location send कर सकते है तो उसके लिए आपको tap करना है यह pin icon pin icon को tap करें कि यहां पर अलग-अलग option है images वगरे कैसे audio send करना है तो उसमें से आपको यह option choose करना है location तो यहां पर भी आपके device इसमें android device में जो map application ओपन हो जाएगी और आपका current location यहां blue dots में बताएगा और साथ में nearby location भी आ जाएगा अगर आप current location send करना चाहते तो simply आपको उसे tap करना है जैसे आप tap कर देंगे तो वाया android device के तुरू सामने वाला जो person है उसके पास आपका current location चला के अंदर आपका current location भी बता रहे आप उसे zoom करेंगे तो थोड़ा difference आपको पता चल जाएगा यह mobile tower वगरे signal की बज़े से कभी-कभी जो location होता है 100% accurate नहीं होता कुछ meter का उसमें difference होता है तो ऐसे आप अपने iPhone या तो फिर android device के थूर वाया WhatsApp अपना current location जो bell का button है उसे भी tap कर दीजे तो जब भी मैं नया video upload करूँगा तुरंद आपको अपने device में उसका push notification मिल जाएगा और आप मेरा नया video देख पाएंगे आपका बहुत बहुत धन्यवाद